सबसे पहले आप सबी को मेरा प्यारबारन वश्कार मैं सुरंद्रकपूर देबोमी हिमाचल के इन हर भरे पहाड़ों मैं दोस्तो एक वार फिर से आपका स्वागत है तो दोस्तो जैसा कि आपको मैं बता हूँ आज आपको मैं एक ऐसी जगह पे ले चलता हूँ दोस्तो जो क हरे भरे पहाड है और दोस्तो नीचे आपको मैं दिखाने की कोशिज करूं तो नीचे यहां पे मदानी लगका है और यहां पे बहुत-बहुत दूर जाके कहीं-कहीं ही गाउँ है दोस्तो जैसे कि आपको मैं बताओं जिस जगह में अभी मैं हूँ वो दोस्तो डिस्टिक चंबा के जो यहां पे द्रमनक सित्र है बहां का है तो दोस्तो सामने के बहुत ही अच्छे व्यू है और बहुत ही सुंदर यहां का जंगल है तो आपको मैं दिखाता हूँ जैसे क फद्बा आप देख पारे होंगे। दोस्तों इसको टॉर का प्धा कहते हैं और इससे दोस्तों विवा साधी यतियादी में दोस्तों जो भी मतलब पुराने समय में इस इन पत्टों के 2D बनाई जाती थी और आज भी इसका प्राचलन है तो दोस्तों इसको मैं आपको निजदीक से दिखाने की कोशिज करूँगा दोस्तों जैसा कि आपको मैं बताओं इसका मतलब ऐसे बेल वाला पोदा होता है और बिल्कुल उपर तक इसमें पते ही पते होते हैं और इसमें एक बीज भी लगा हुआ है जिसको आपको मैं दिखाने की कोशिज करूँगा दोस्तों यहाँ पर जगा बहुत ही खतरनाक है ध jusर्य सब्सक्राइट यह को मैं बताओं यहाँ पर यह इसके उपर एक फाल जैसा लगा हुआ Jegi दोस्तु ऐसे बहुता की सब्लेट के लिखा है कि यहाँ पर फेजों पर एक प्लास्टिक की तरह करते हुए आगे की कुछ आपको ब्यूद नियों दिखाने की कोसिश करता हूं यहाँ परू जब भूं रहा था तो यहाँ मेरे को एक सब्ट मंदिर दिखाए दिया बहुत ही छोटा सा मंदिर है और यहां पे दोस्तों जैसे कि रोड की बात करूं तो इतना पहाड़ी इलाका होने के बावजूद भी यहां पे बहुत ही सुन्दर रोड है जैसे कि आपको मैं दिखाऊंँ यहां पे बहुत ही बड़ा रोड बना हुआ है और बहुत ही अच्छी गूमने के लिए जगह है आप कभी भी अगर यहां पे आते हैं तो दोस्तों यहां पे जरूर आए और सामने का ब्यूँ कुछ इस तरह का बना हुआ है मतलब आसमान में बादल भी है और थोड़ी थोड़ी बारिस भी पहले लगी हुई थी अभी तो थोड़ी धूब भी लगी हुई है तो सामने का ब्यूँ इस तरह का है तो जैसे की आपको मैं बताओं यहां पर चारों तरफ हर्याली ही हर्याली है दोस्तों जैसे की आपको बताओं यहां की मैंने कुछ आपको ब्यूद घानी की कुछ की है अगर दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंटर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें